दोस्तों नमस्कार, मैं संजीव भार्गव, वर्कशॉप कैलकुलेशन और इंजीनियरिंग ड्राइंग का अनुदेशक, आप सभी का ITI स्किल इंडिया के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूं वो NIMI BOOK से ऊष्मा और तापमान की परिभाषा, ऊष्मा के प्रभाव, थर्मामीटरस्केल, सेल्सियस, फेरनहाइट, रयूमर, केल्विन और ऊष्मा और तापमान में तापमान के मध्य अंतर के रिलेटेड है, जो कि मैं NIMI की किताब से आपको लेकर के समझाने का प्रयास करूंगा और इसके जो उदाहरण है वो अगले चैप्टर, अगले वीडियो में बना के आपको दिखाऊंगा। ऊष्मा यह ऊर्जा का एक रूप है। ऊष्मा ऊर्जा को ऊर्जा के दूसरों रूपों में स्थानांतरित किया जा सकता है। ऊष्मा नर्म वस्तु से ठंडू ठंडी वस्तु की ओर बहती है। तो यहाँ हमारा एक सवाल बनता है कि ऊष्मा ऊर्जा को ऊर्जा के दूसरे रूप में स्थानांतरित किया जा सकता है। ऊष्मा ऊर्जा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर बहती है। तो यहाँ पे सवाल हमारा बनेगा कि ऊष्मा जो होती है वो आ, किस तरफ किस तरफ बहती है, तो हमारा उत्तर हो जाएगा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर। तो यहाँ पर आपके ए बी सी डी के अंदर चार क्वेश्चन के अंदर उत्तर हो सकते हैं। गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर, दूसरा हो सकता है ठंडी वस्तु से गर्म वस्तु की ओर, तीसरा हो सकता है गर्म वस्तु और ठंडी वस्तु की ओर, चौथा हो सकता है तीसरा हो सकता है ये दोनों, और चौथा हो सकता है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा उत्तर हो जाएगा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर। इस तरह के हमारे NIMI के सवाल आते हैं। और यहाँ पर आपको ये चित्र को भी ध्यान से देखना चाहिए, चित्र के ऊपर भी कई बार सवाल आ जाते हैं। यहाँ लिखा हुआ है piston moves upward, mechanical work, heat energy. तो यहाँ पे हम इस तरल पदार्थ को जब गर्म करेंगे तो यहाँ पे एक प्रेशर क्रिएट होगा, वो प्रेशर जो है इस पिस्टन को ऊपर की तरफ ले जाने का प्रयास करेगा। यह है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के ऊपर चित्र। ऊष्मा की इकाई यूनिट्स ऑफ हीट, ऊष्मा की इकाई कैलोरी। एक ग्राम जल को एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में वृद्धि के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा है। यानी कि अगर हम एक ग्राम जल का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि कर दें तो उसके लिए जितनी हमको ऊष्मा की आवश्यकता होगी वो एक कैलोरी कहलाएगी। दूसरी इसके अंदर होती है ब्रिटिश थर्मल यूनिट, जिसको बी टी एच यू या बी टी यू कहते हैं। यहाँ पर हम जो जल की मात्रा लेंगे वो एक पौंड जल होगा, उसका तापमान एक डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान में वृद्धि के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को हम ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। तो यहाँ पर एक पौंड जल उसका तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाते हैं, उसके लिए आवश्यक जो ऊष्मा होती है उसको हम ब्रिटिश थर्मल यूनिट कहते हैं। तीसरी इकाई ऊष्मा की तीसरी इकाई होती है सेल्सियस हीट यूनिट, जिसको सी एच यू कहते हैं। एक पौंड जल का टेम्परेचर को अगर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में वृद्धि हो तो उसके लिए जो आवश्यक ऊष्मा की मात्रा होगी उसको हम एक सेल्सियस हीट यूनिट कहेंगे।
जूल हमारी जो कि ऊष्मा की दूसरी इकाई होती है, एक कैलोरी बराबर होता है चार पॉइंट एक आठ छः जूल। तो ये भी हमको आवश्यकता कभी कभी पड़ती है, तो इसका भी वैल्यू हमको पता होना चाहिए, क्योंकि जूल हमारी एसआई इकाई या एसआई यूनिट कहलाती है। इसके बाद है ऊष्मा के प्रभाव, इफेक्ट्स ऑफ हीट्स। तापमान में परिवर्तन, आकार में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन, संरचना में परिवर्तन और भौतिक गुणों में परिवर्तन। यानी कि ऊष्मा के जो प्रभाव होते हैं वो पांच जगह पड़ते हैं, टेम्परेचर में, आकार में, अवस्था में, संरचना में और भौतिक गुणों में इसका प्रभाव देखा जाता है। विशिष्ट ऊष्मा, जिसको कि हम स्पेसिफिक हीट कहते हैं, अंग्रेजी के वर्ड ITI के बच्चों को जरूर समझने चाहिए, याद रखने चाहिए, क्योंकि कई कई बार क्वेश्चन जो आता है अंग्रेजी में और हिंदी में, उसमें हिंदी का अगर सवाल गलत होता है तो कहा जाता है कि आप अंग्रेजी के सवाल को पढ़ करके उसका जवाब दे सकते हो। उस कंडीशन में अगर आपको अंग्रेजी के मीनिंग, टेक्निकल वर्ड याद नहीं होंगे तो आप उस सवाल को समझ ही नहीं पाएंगे और आपका उत्तर जो है वो गलत हो जाएगा या आप उस उत्तर को दे ही नहीं पाएंगे। और वैसे भी जो आपके ऑनलाइन पेपर होने वाले हैं उसमें अधिकतर आपको सवाल जो अंग्रेजी में मिलेंगे, हिंदी उसकी ट्रांसलेट होती है, वो कंप्यूटराइज होती है, तो उसमें गलतियां होने की चांसेस ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पे स्पेसिफिक हीट, विशिष्ट ऊष्मा, एक ग्राम वस्तु का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। इसे स्मॉल एस प्रतीक चिन्ह से दर्शाते हैं। तो यहाँ पर समझाने के लिए जल की जो विशिष्ट ऊष्मा है वो एक है, इसका मतलब हो गया कि एक ग्राम जल जो है उसका टेम्परेचर अगर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाते हैं उसके लिए जो हमको ऊष्मा की आवश्यकता होगी वो एक होगी, वो इसकी विशिष्ट ऊष्मा कहलाएगी। इसी तरह अगर एल्युमिनियम का एक ग्राम जो वस्तु का जो तापमान एक डिग्री बढ़ाते हैं उसके लिए हमको पॉइंट टू टू एनर्जी की आवश्यकता, ऊष्मा की आवश्यकता होगी। इसी तरह तांबा के लिए पॉइंट वन, इसी तरह लोहे के लोहे के लिए अगर एक ग्राम का वजन का अगर टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाएंगे तो हमको वन पॉइंट टू ऊष्मा की आवश्यकता होगी। ऊष्माधारिता, थर्मल कैपेसिटी, किसी पदार्थ का टेम्परेचर एक डिग्री वृद्धि के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को ऊष्मा की धारिता धारिता कहा जाता है। ऊष्मा धारिता बराबर होता है एम इंटू एस, जहाँ पर एम उसका द्रव्यमान, एस उसकी विशिष्ट ऊष्मा होती है और इसकी ऊष्मा धारिता की धारिता की जो यूनिट होती है उसको हम कैलोरी में लेते हैं। इसके बाद है कैलोरी मान, कैलोरीफिक वैल्यू, ईंधन, द्रव्यमान या आयतन की इकाई मात्रा के पूर्ण दहन द्वारा उत्पन्न हुई ऊष्मा की मात्रा को ईंधन की कैलोरी मान में मान के रूप में जाना जाता है। जैसे कि हम अगर पेट्रोल को जब पेट्रोल की गाड़ी में डालते हैं तो एक लीटर पेट्रोल जल, जलाने से उसके अंदर कितनी ऊष्मा हमारी पैदा हुई, पेट्रोल के पूर्ण दहन से उसके अंदर कितनी ऊष्मा पैदा हुई, वो उसकी ईंधन की कैलोरीफिक वैल्यू कहलाती है। इसके बाद जल समतुल्य, वाटर इक्विवेलेंट, यह जल का द्रव्यमान है जो समान तापक्रम वृद्धि के लिए दिए गए पदार्थ के समान ऊष्मा को अवशोषित करेगा। जल समतुल्य बराबर होता है पदार्थ का द्रव्यमान इंटू ऊष्मा के प्रकार।
टाइप्स ऑफ हीट्स, ऊष्मा हमारी दो प्रकार की होती है, संवेदनशील ऊष्मा और एक गुप्त ऊष्मा। तो उसमें पहली है संवेदनशील ऊष्मा, जिसको कि हम सेंसिबल हीट कहते हैं। किसी पदार्थ की भौतिक अवस्था में बिना बदलाव किए, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है, अब भौतिक अवस्था में बिना बदलाव किए उसके द्वारा अवशोषित या दी गई ऊष्मा को हम संवेदनशील ऊष्मा कहते हैं। तो हमारा यह NIMI का सवाल बनेगा कि संवेदनशील ऊष्मा कौन सी होती है, तो उसके अंदर हमारे चार अगर उत्तर होते हैं ए बी सी डी, उसमें हमारा उत्तर होगा भौतिक अवस्था में बिना, बिना बदलाव किए उसके द्वारा अवशोषित की गई ऊष्मा को हम संवेदनशील ऊष्मा कहेंगे। दूसरी है गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट। किसी पदार्थ की अवस्था बदलने के दौरान पदार्थ द्वारा प्राप्त की गई या दी गई ठोस से द्रव या द्रव से गैस ऊष्मा की मात्रा को गुप्त ऊष्मा कहते हैं। अवशोषित या दी गई ऊष्मा पदार्थ के तापमान परिवर्तन का कारण नहीं होती। यहाँ पर जो तापमान का जो परिवर्तन है उसके लिए जो ऊष्मा होती है उस, उसका कोई कारण नहीं होता है, लेकिन उसकी अवस्था बदलने के दौरान जो हमारे पदार्थ द्वारा ली गई या दी गई ऊष्मा है वो हमारी गुप्त ऊष्मा कहलाती है। जैसे अगर कोई ठोस जो हमारी बर्फ़ है जब हमारे द्रव में बदलती है तो ऊष्मा लेती है, और जब द्रव से हम जब उसको बर्फ़ में जमाते हैं पानी को तो वहाँ पे ऊष्मा निकलती है, तो वो जो ऊष्मा होती है वो गुप्त ऊष्मा कहलाती है। इसके दो प्रकार होते हैं। पहला होता है पदार्थ के गलन से प्राप्त गुप्त ऊष्मा, यानी कि उसके गलने से जो प्राप्त ऊष्मा होती है वो, और दूसरा होता है पदार्थ के वाष्पीकरण से प्राप्त गुप्त ऊष्मा। वाष्पीकरण का मतलब होता है कि वो अगर जल है, जल से अगर वो भाप बन जाता है तो वो वाष्पीकरण कहलाता है। तो यहाँ पे पदार्थ के वाष्पीकरण से प्राप्त गुप्त ऊष्मा हमारी ये दूसरी तरह की होती है। पहला है ठोस के गलन से प्राप्त गुप्त ऊष्मा, latent heat of fusion of solids. पदार्थ की इकाई द्रव्यमान को ठोस अवस्था से तरल अवस्था में परिवर्तन करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को ठोस के गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। इसकी इकाई कैलोरी प्रति ग्राम होती है। जैसे अगर हम किसी बर्फ के टुकड़े को अगर तरल पदार्थ यानी पानी में बदलते हैं तो उसके अंदर से हमारे को जो ऊष्मा देनी पड़ेगी वो हमारी ठोस के गलन की से प्राप्त गुप्त ऊष्मा कहलाएगी। तो यहाँ पर पदार्थ की इकाई द्रव्यमान को ठोस अवस्था से तरल अवस्था यानी कि यदि हम बर्फ से पानी में अवस्था में परिवर्तन करते हैं तो आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को हम ठोस की गलन की गुप्त ऊष्मा कहेंगे। दूसरा उदाहरण है इसमें बर्फ के गलन से प्राप्त गुप्त ऊष्मा। बर्फ की इकाई द्रव्यमान को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप में परिवर्तन के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। यहाँ पर बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा एल जो है अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम होती है, यानी कि अगर एक एक ग्राम हमारी बर्फ़ है, उसको अगर हमको द्रव में बदलना है जीरो से डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो वहाँ पर हमको 80 कैलोरी की ऊष्मा उसको देनी पड़ेगी, जो कि बर्फ़ की गुप्त ऊष्मा कहलाएगी। इसी तरह अगर किसी जल को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के बर्फ़ के टुकड़े में बदलना है तो वहाँ पर एक ग्राम पानी को एक ग्राम बर्फ़ में बदलने के लिए 80 कैलोरी प्रति ग्राम वहाँ से ऊष्मा को निकालना पड़ेगा, तो वो वहाँ पर द्रव की गलन, द्रव की गुप्त ऊष्मा कहलाएगी, वो हमको बर्फ में बदलने के काम आएगी। तरल के वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा, क्वथनांक बिंदु पर तरल की एक ग्राम द्रव्यमान को वाष्पित करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहलाती है, जबकि वहाँ पर टेम्परेचर हमारा 100 डिग्री ही रहता है। यहाँ पे यानी कि हम किसी भी तरल पदार्थ को अगर उसको भाप में बदलते हैं तो लेकिन उसके टेम्परेचर में परिवर्तन होता नहीं होता, उस कंडीशन में जब हमको जो ऊष्मा की आवश्यकता होती है वो हमारी वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। जल की वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा या भाप की गुप्त ऊष्मा, latent heat of vaporisation of water और latent heat of steam steam क्वथनांक बिंदु पर यानी कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड जल की इकाई द्रव्यमान को भाप में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा जल का वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा या भाप की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। वहाँ पर टेम्परेचर हमारा 100 डिग्री ही रहता है, लेकिन हमारी जल की अवस्था जो है भाप में परिवर्तित हो जाती है, यानी कि वहाँ पर हम इस इसकी अवस्था में परिवर्तन कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर टेम्परेचर हमारा वही 100 डिग्री होता है। तो यहाँ पर भाप की जो गुप्त ऊष्मा होती है वो 540 कैलोरी प्रति ग्राम होती है, यानी कि अगर एक ग्राम जल को भाप में बदलना है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तो हमको 540 कैलोरी वहाँ पर देनी पड़ेगी। और इसी तरह अगर एक ग्राम भाप को जल में बदलना है तो हम वहाँ से 540 कैलोरी जो ऊष्मा होती है उसको वहाँ से निकाल लेते हैं। इसके बाद है टेम्परेचर। इसकी टेम्परेचर है, यदि पदार्थों की गर्मी, यह पदार्थों की गर्मी या ठंडक की डिग्री है, यानी नापने का तरीका है, यानी कि स्केल है, तापमान को थर्मामीटर से मापते हैं। तापमान पैमाने टेम्परेचर स्केल, तापमान को दो स्थिर बिंदु जल की गलनांक बिंदु और जल की क्वथनांक बिंदु के मध्य दर्शाते हैं। इन दोनों स्थिर बिंदुओं के विभिन्न तापमापी स्केल होते हैं। तो उसके अंदर ये चार तरह के स्केल होते हैं। पहला स्केल है सेंटीग्रेड, जहाँ पर पानी का गलनांक बिंदु जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है और क्वथनांक बिंदु हमारा जहाँ पे वो भाप में बदलता है वो सौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसी तरह फ़ारेनहाइट के अंदर पानी का गलनांक बिंदु बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, लेकिन क्वथनांक बिंदु दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट होता है और इसका अंतर होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। यहाँ जो अंतर होता है वो 100 डिग्री के बराबर होता है, जो कि हमारे एक सूत्र में भी अभी काम में आएगा।
केल्विन में गलनांक बिंदु दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन और क्वथनांक दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन होता है। इनका डिफरेंस भी हमारा 100 डिग्री के बराबर होता है। इसके बाद रयूमर जो होता है वो गलनांक बिंदु हमारा जीरो डिग्री होता है और क्वथनांक बिंदु हमारा 80 डिग्री रेडियस रयूमर होता है और यहाँ पर अंतर हमारा 80 डिग्री के बराबर होता है। और इन्हीं से हमारे जो है यहाँ पर सूत्र निकल के आते हैं। ऊष्मा ऊर्जा का स्वरूप है, तापमान पदार्थ की गर्माहट या ठंडक की डिग्री है। एक तापमान पैमाने से दूसरे में रूपांतरित करने के लिए ये संबंध यहाँ पे नीचे दे रखा है, जो कि आर बटे अस्सी, अस्सी हमारा यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि सॉरी डिग्री सेंटीग्रेड बटे सौ, यहाँ पर ये दोनों सेंटीग्रेड के अंदर अंतर है, ये बटे सौ आ गया, इसलिए के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे सौ, तो यहाँ पे ये के में अंतर हमारा सौ है इसलिए नीचे सौ आया। और यहाँ एफ जो है हमारा बत्तीस डिग्री और दो सौ बारह डिग्री के बीच में अंतर एक सौ अस्सी डिग्री है, इसलिए यहाँ पे एफ माइनस थर्टी टू बटे एक सौ अस्सी है। इन चारों संख्याओं को अस्सी, सौ और एक सौ अस्सी को काटेंगे बीस से तो ये चार हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा और ये यहाँ पे नौ आ जाएगा। तो हमारा जो सूत्र बनेगा एक और, उसको हम सिंपल भाषा में आर बटे चार बराबर C upon five F minus thirty two upon five और एफ के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे F minus thirty two upon nine और के माइनस दो तो दो सौ तिहत्तर बटे पाँच के रूप में भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये चार तीनों जो संख्याएं बीस से आराम से कट जाती हैं। इसके बाद है क्वथनांक बिंदु, बॉइलिंग पॉइंट। किसी भी पदार्थ, कोई भी पदार्थ जिस तापमान में, कोई भी पदार्थ जिस तापक्रम में वाष्पीकरण से गैस में बदलाव प्रारंभ हो जाता है, क्वथनांक बिंदु कहलाता है। यानी कि अगर जल के बारे में बात करें तो जल का जो क्वथनांक बिंदु वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, यानी कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर पानी जो है हमारा भाप में बदलने लग जाता है, वही बिंदु हमारा क्वथनांक बिंदु उसका कहलाता है। इसी तरह हर पदार्थ का क्वथनांक बिंदु अलग होता है। जो सॉलिड पदार्थ होते हैं उनके क्वथनांक बिंदु बहुत ज़्यादा भी होते हैं, 1600, 1700, 1800 भी 2000, 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक उनका मान क्वथनांक बिंदु होता है। गलनांक बिंदु मेल्टिंग पॉइंट, कोई पदार्थ ठोस से तरल में या तरल से ठोस में जिस तापमान पर होता है यह बदलता है, पदार्थ का गलनांक बिंदु कहलाता है। बर्फ का गलनांक, गलनांक बिंदु जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसका मतलब यह है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी हमारा बर्फ में जम जाता है अगर उसमें से ऊष्मा निकाल ली जाती है, और अगर बर्फ को अगर हम पानी में बदलते हैं तो वो भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर गुप्त ऊष्मा लेकर के पर परिवर्तित हो जाता है। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हमारे पानी का जो है गलनांक बिंदु होता है। इसी तरह और अन्य पदार्थों के गलनांक बिंदु भी अलग-अलग होते हैं। तो ऊष्मा और तापमान के मध्य अंतर, यह ऊर्जा का स्वरूप है, जबकि तापमान हमारा उस ऊष्मा की अवस्था कह सकते हैं, इसे ऊष्मा की आवश्यकता कह सकते हैं।
ऊष्मा इसकी इकाई कैलोरी है, जबकि तापमान की इकाई हमारी डिग्री होती है। ऊष्मा को कैलोरीमीटर से नापा जाता है, जबकि तापमान को थर्मामीटर से नापा जाता है। दो पदार्थों की ऊष्मा की मात्रा को जोड़कर उसकी कुल ऊष्मा की गणना की जा सकती है, लेकिन दो, यदि दी गई दो तापमान को उनके मिश्रण के तापमान से हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं। और पांचवा पॉइंट है, किसी पदार्थ को गर्म करने से उसकी ऊष्मा की मात्रा बढ़ने की अपेक्षा तापमान में वृद्धि हो जाती है, जबकि तापमान दो पदार्थों को एक ही तापमान में पढ़ सकते हैं, हालाँकि उसमें ऊष्मा की मात्रा अलग-अलग हो सकती है। जैसे कि हमने क्वथनांक और गलनांक बिंदु पर देखा, गलनांक बिंदु पे बिंदु पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर उसकी अवस्था परिवर्तन हो जाती है। इसी तरह क्वथनांक बिंदु पर हमारे 100 डिग्री टेम्परेचर पर पानी जो है भाप में बदल जाता है, अवस्था परिवर्तित हो जाती है, लेकिन हमारा टेम्परेचर हुआ है 100 डिग्री ही रहता है। तो ये हमारा जो चैप्टर था यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगता है, वीडियो अच्छा लगता है, तो आप अपने दोस्तों को लाइक करके शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो आपको मिलेंगे। और अगर आपका एडमिशन अभी इस साल हुआ है तो आप मेरे पूरा ITI का कोर्स जो ड्राइंग और वर्कशॉप कैलकुलेशन का होगा वो मेरे चैनल पे आपको प्राप्त हो जाएगा। वर्कशॉप कैलकुलेशन और ड्राइंग का जो वीडियोज़ हैं मेरे वो वीक वाइज बने बनेंगे, बन रहे हैं, और वो आपको देखते चले जाएं तो आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, जिसको पढ़ करके आप अच्छे नंबरों से पास हो जाएंगे। इस आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।